इसमें कोई दो राय नहीं कि कांग्रेस के लिए भी ये संकट की घड़ी है, क्योंकि एक सहयोगी जो कि पिछले आठ साल से लगातार कांग्रेस के साथ बना हुआ था, आज वो अपना नाता कांग्रेस से तोड़ना जा रहा है। हमारे सहयोगी अशोक सिंघल ने कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह से बातचीत की, आइए देखते हैं उनकी बातचीत।
टी एम सी के सरकार से समर्थन वापसी के बाद बदले हुए हालात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के सीनियर लीडर दिग्विजय सिंह जी। दिग्विजय जी, टी एम सी के जाने के बाद चुनाव की बात की जा रही है, Third front का विकल्प तलाशा जा रहा है। आपको लगता है कि मुलायम सिंह, अगर ऐसी संभावनाएं बनती है, क्या मुलायम सिंह को कांग्रेस समर्थन दे सकती है प्राइम मिनिस्टरशिप के लिए?
पहली बात तो हमें इस बात का दुख है कि ममता बनर्जी, जिन्होंने कि बहुत संघर्ष किया है लेफ्ट फ्रंट की हुकूमत के खिलाफ, उन्होंने हमारा साथ छोड़ा है, लेकिन आज भी हम उनके प्रति हम लोगों का सम, हम, हम लोगों का उनके प्रति सम्मान और सहानुभूति है। जहां तक Third front का सवाल है, कई प्रयोग हो चुके हैं और प्रयोग सफल नहीं हुए हैं। हमेशा याद रखिए कि शरीर पूंछ को हिलाता है, पूंछ शरीर को नहीं हिला सकती।
तो मुलायम सिंह अगर ऐसी स्थिति बनती है, क्योंकि आज वामपंथी पार्टियों ने भी कहा है, समाजवादी पार्टी ने भी कहा है कि चुनाव के बाद जब भी चुनाव होंगे ना कांग्रेस आएगी ना बी जे पी आएगी, Third front की सरकार बनेगी, तीसरा विकल्प आएगा, उसमें मुलायम सिंह प्राइम मिनिस्टर के प्रबल दावेदार होंगे, तमाम पार्टियों ने कहा।
दो हज़ार चौदह में बात करेंगे,
लेकिन अगर ऐसी स्थिति बनती मुलायम सिंह को समर्थन देगी कांग्रेस?
मैं आपसे कह रहा हूं दो हज़ार चौदह में बात करेंगे,
नहीं, पर एक एक सवाल हो रहा है, तृणमूल कांग्रेस के नेताओं का कहना है, सुदीप ने कहा है कि टर्म्स मेकर होंगी ममता बनर्जी दो हज़ार चौदह के चुनाव के बाद, आप और सेंटर स्टेज पे होंगी वो।
दो हज़ार चौदह में बात करेंगे।
दिग्विजय जी, अल्पमत की सरकार हो गई है, कहते हैं माइनॉरिटी की सरकार है इस वक्त कांग्रेस की।
अल्पमत की सरकार पहले भी चली है, उनहत्तर से इकहत्तर के बीच में चली है, इक्यानवे छियानवे के बीच में चली है। आज भी हमारे पास बहुमत है और अभी भी लगभग तीन सौ से ज्यादा सांसदों का समर्थन हमें मिला हुआ है।
अगर मुलायम सिंह और बी एस पी के लोग शामिल हो जाएं सरकार के भीतर, तो आपको लगता है स्टेबिलिटी ज्यादा बढ़ेगी सरकार में शामिल होने से?
ये सारी चीजों का निर्णय केंद्र, हमारे केंद्रीय जो नेतृत्व है कांग्रेस पार्टी का, वो लेगा।
लेकिन आए तो बेहतर होगा।
ये सारा निर्णय कांग्रेस पार्टी की लीडरशिप लेगी।
एक आखिरी सवाल, रेल मंत्रालय क्या कांग्रेस को अपने पास रखना चाहिए या किसी एलाई को देना चाहिए?
ये सारी बातें केंद्र लीडरशिप तय करेगी, ना दिग्विजय सिंह थोड़ी करेगी।
जी धन्यवाद हमसे बात। ये थे दिग्विजय सिंह जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि अल्पमत की सरकारें पहले भी चलती रही हैं, कोई नई बात नहीं है कि कांग्रेस की इस बार की सरकार अल्पमत में आए थे, लेकिन स्टेबिलिटी जरूर है। कैमरामैन पिनाकी के साथ अशोक सिंघल, दिल्ली, Aaj Tak.